देख कर दाढ़ी मेरी तू मुझे मुल्ला ना समझ, देख कर दाढ़ी मेरी तू मुझे मुल्ला ना समझ, और मेरे सर पर मेरी टोपी के इजाफे को ना देख। ज़ाहिरी हुलिया मेरा तक के परेशान ना हो, मेरे मजमून को पढ़ मेरे लिफाफे को ना दे। मेरे मेरे मजमून को पढ़, मेरे मजमून को। सादी मैं जल्दी क्यों उठ के आया, इनका उधार मेरे जिम्मे था। कहते मौलवी में और फैशनेबल लेडी में एक जैसी भी कुछ अकदारें होती है, होते हैं गुफ्तार के रसिया दोनों ही, दोनों की ऊंची शलवारें होती है। तो टखनों से मेरी इसलिए शलवार है ऊंची, टखनों से मेरी इसलिए शलवार है ऊंची, पैदल चलूं जब मैं तो ना हूँ पाँच गंदे, पैदल चलूं जब मैं तो ना हूँ पाँच गंदे। फैशन ज़दा लेडी से ना कर मेरा तकाबुल, उसके तो ये लड़कों को फंसाने के हैं फंदे, उसके तो ये उसके तो ये लड़कों को फंसाने के हैं बंदे। सिर्फ इरादा करना भाई दोस्तों, अमल नहीं करना। आज के दौर में एक ही इरादे का अपना सवाब है। हर अमल तबलीगी जमात वाले कहा करते हैं कि दीन के लिए निकलो, वो कहते हैं जी टाइम नहीं है हमारे पास, वो कहते हैं इरादा तो कम से कम कर लो ना। तो इरादे का अपना सवाब है। एक पठान चिल्ला लगा के आया जमात के साथ, वापस आया बीवी को मारने लग गया। उन्होंने कहा क्यों मारते हो, तबलीग ने ये सिखाया? कहता नहीं, ये दाढ़ी नहीं रखता है। उनका खुदा के बंदे, औरत है, औरत को दाढ़ी किधर होती है? कहता हमको मालूम है यार दाढ़ी नहीं होता है औरत को, लेकिन इरादा करने में क्या हर्ज है ना, हम उसका इरादा तो करें ना। तो आप इरादा कर लिए, अमल नहीं, एक ही बहुत। बहरहाल मैं ऐसी मिल में हूँ मजदूर जिसमें शाम तलक, मैं ऐसी मिल में हूँ मजदूर जिसमें शाम तलक, जरा सा वक्फाए आराम भी नहीं आता, जरा सा वक्फाए आराम भी नहीं आता। बुजुर्ग हज किया करते थे जितने पैसों में, बुजुर्ग हज किया करते थे जितने पैसों में, अब उस रकम में तो एहराम भी नहीं आता, अब उस रकम में तो एहराम भी नहीं आता, अब उस रकम में तो एहराम भी नहीं आता। ज्यादा बच्चे ना पैदा करूं तो क्या करूं मैं, मुझे तो और कोई काम भी, मुझे तो। मजदूरों के बच्चे मालूम आपको कितने होते हैं। कल मैंने एक दोस्त से पूछा कि सच बता, कल मैंने एक दोस्त से पूछा कि सच बता, मैंने सुना है भाभी को है जिन चिमट गया, मैंने सुना है भाभी को है जिन चिमट गया। वो बोला खुद ही भुगतेगा जिन, मेरा क्या कसूर, वो बोला खुद ही भुगतेगा जिन, मेरा क्या कसूर। पंगा तो जान बूझ के खुद जिन ने है लिया, पंगा तो जान बूझ के खुद जिन ने है लिया, पंगा तो जान बूझ के खुद जिन ने है लिया।